नमस्कार दोस्तों, डेट आज के देखो 19 नवंबर 2024 है। स्वागत है आपका editorial discussion में। आज देखो टोटल चार इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे, केरला में ना दो आईएएस ऑफिसर्स को सस्पेंड कर दिया गया। तो all India service conduct rules 1968 जो हैं क्या कहते हैं, उनके ग्राउंड्स के सस्पेंशन क्या हैं, क्या उन रूल्स को अब अमेंड करने की आवश्यकता है। तो एथिक्स के दृष्टिकोण से ये जो आर्टिकल है फर्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इलोन मस्क की कंपनी का जो प्रोजेक्ट है ना Starlink, इसकी इंडिया में एंट्री हो रही है, तो क्या कंसर्न्स हैं वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। क्यों रिलायंस और एयरटेल जैसी कंपनीज विरोध कर रही हैं। तीसरा आर्टिकल फिर हम डिस्कस करेंगे ये मणिपुर वाला। ये मणिपुर का देखो हमने ना दो चार बार डिस्कस किया है पिछले कुछ दिनों में, तो सिर्फ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ना वो ड्रा करके मैं आपको बताऊंगा इस आर्टिकल से। मणिपुर में मांग की जा रही है कि आर्टिकल 356 के तहत अब प्रेसिडेंट रूल लगा देना चाहिए, बिल्कुल उपयुक्त टाइम है। फिर नेक्स्ट ग्लोबल साउथ और नाइजीरिया की विजिट से संबंधित आर्टिकल है, इसे भी डिस्कस करेंगे। तो टोटल चार इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले कोट देख लीजिए। Every monopoly begins as a way to serve the public good. देखो जब भी जैसे रिलायंस जियो है, मोनोपोली तो नहीं है रिलायंस की, चलो ये एग्जाम्पल मत लीजिए, आप ना गूगल का एग्जाम्पल लीजिए। गूगल है, फेसबुक है या फिर अमेजोन है, इनकी ना बहुत सारे एरियाज में ना मोनोपोली है अभी। लेकिन देखो जब शुरुआत हुई थी ना, हर एक कंपनी ना शुरुआत में यूं बोलती है कि हम जनता के फायदे के लिए आए हैं, पब्लिक वेलफेयर हम लाना चाहते हैं, और स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए शुरुआत में ये कंपनियां आई थी। जैसे गूगल ने इंटरनेट को एक्सेस करना, इंटरनेट को एक्सप्लोर करना ईजी बना दिया था, फेसबुक ने नेटवर्किंग आसान बना ली थी। बट धीरे धीरे ये जो कंपनीज है ना वो अपनी मोनोपोली स्टैब्लिश करती गई, बाकी कंपनीज के लिए एंट्री बैरियर काफ़ी डिफिकल्ट हो गया। फिर बाद में ये कंपनीज मनमाने ढंग से अपने जो प्राइस हैं वो तय करने लगी। हमेशा ऐसे ही होता है, शुरुआत में कोई कंपनी ये बोलती है हम जनता के फायदे के लिए आए हैं, जैसे जियो भी शुरुआत में क्या बोलती थी, हम जनता के फायदे के लिए आए हैं, प्लान काफ़ी ज़्यादा सस्ते थे, अब प्लान धीरे धीरे महंगे होते जा रहे हैं। समझ गए, शुरुआत में जनता के फायदे की बात की जाती है, धीरे धीरे जब बाकी कंपनीज फेल हो जाती हैं तो उसके बाद फिर वो कंपनी अपने जो प्राइस हैं वो इंक्रीज करना स्टार्ट करती हैं, फिर वो अपनी जो मनमानी है वो करना स्टार्ट करती हैं। ये कोट ना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि Starlink प्रोजेक्ट की हम बात करेंगे आज के आर्टिकल में, उसमें भी मोनोपोली का जिक्र आएगा, तो ये आर्टिकल, ये जो कोट है उस संदर्भ में भी काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, हमारे देश में आईएएस, आईपीएस और इंडियन फॉरेस्ट ऑफिसर्स के लिए all India service conduct rules से संबंधित है। अपने सिलेबस में जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है, केरला में देखो दो आईएएस ऑफिसर्स को सस्पेंड कर दिया गया, एक का नाम एन प्रशांत और दूसरे का नाम के गोपाल कृष्णन।
एन प्रशांत को क्यों सस्पेंड किया गया? आरोप यह लगा आईएएस ऑफिसर एन प्रशांत के ऊपर कि उन्होंने ना सोशल मीडिया पर ए जयाथिलक जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी है ना, उनके खिलाफ डेरोगेटरी स्टेटमेंट्स दी, मतलब उनके सम्मान को नुकसान पहुंचाने वाली स्टेटमेंट्स दी। तो जांच में यह पाया गया जो एन प्रशांत ने किया ना, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी के खिलाफ डेरोगेटरी स्टेटमेंट देना सोशल मीडिया पे, ये बहुत बड़ा इनडिसिप्लिन का केस है और इससे केरला राज्य में ना एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी की जो इमेज है ना वो खराब हुई है। और ये जो काम था ना एन प्रशांत का, ये एक आईएएस ऑफिसर को शोभा नहीं देता, उनकी पद की गरिमा को शोभा नहीं देता, इस वजह से उन्हें सस्पेंड कर दिया गया। दूसरे आईएएस ऑफिसर के गोपाल कृष्णन, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया। व्हाट्सएप ग्रुप किन के लिए था? मल्लू हिंदू ऑफिसर्स के लिए, मतलब मलयालम हिंदू आईएएस ऑफिसर्स जो थे ना, उनके लिए अलग से इन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया। केरला की सरकार के अनुसार यह करना बहुत ज़्यादा गलत था, क्योंकि इससे केरला में ना आईएएस कैडर के बीच में डिसयूनिटी पैदा होती है और जो आईएएस ऑफिसर्स है ना डिवाइड होते हैं कम्युनल लाइंस के आधार पर। बाद में इन्होंने ये बोला कि भैया मेरा तो फ़ोन हैक हो गया था, मेरा फ़ोन हैक हो गया था और मैंने नहीं ये व्हाट्सएप ग्रुप बनाया। बाद में पुलिस ने जांच की तो पुलिस ने पाया कि इनका व्हाट्सएप ग्रुप हैक नहीं हुआ था, मतलब इनका मोबाइल हैक नहीं हुआ था, और इन्होंने पुलिस को मोबाइल फ़ोन दिया फैक्ट्री रीसेट करके, सारी सेटिंग्स रीसेट करके इन्होंने अपना मोबाइल फ़ोन पुलिस को दिया था। वैसे देखो एक प्रैक्टिकल चीज़ आपको बताऊं, केरल में मल्लू हिंदू आईएएस ऑफिसर का व्हाट्सएप ग्रुप बनाना बहुत बड़ा इशू हो गया, लेकिन नॉर्थ इंडिया में तो देखो हर एक आइडेंटिटी के आधार पे ऑफिसर के ग्रुप बने हुए हैं। मुझे साउथ का नहीं पता, हो सकता है साउथ में भी बने हों, केरला में ना बना हो, लेकिन नॉर्थ में तो जाति के आधार पे ग्रुप बने हुए हैं, स्टेट के आधार पे ग्रुप बने हुए हैं, स्टेट के आधार पे, जैसे पंजाब के जो ऑफिसर्स हैं उनका अलग से ग्रुप, हरियाणा के ऑफिसर्स का अलग से ग्रुप, अलग-अलग जो जातियां हैं जैसे जाट कम्युनिटी का अलग से ग्रुप, गुज्जर कम्युनिटी का अलग से ग्रुप, यादव कम्युनिटी का अलग से ग्रुप, और भी बहुत सारी आइडेंटिटीज जैसे एससी कम्युनिटी के ऑफिसर्स का अलग से ग्रुप। शुरू में देखो मुझे भी जब सबसे पहले मुझे पता लगा था ना 2017-18 के आसपास, क्योंकि हुआ क्या था जब मैंने इंटरव्यू दिया था ना तो मेरा तो सिलेक्शन नहीं हुआ था, लेकिन मुझे कई सारे ग्रुप्स में गलती से ऐड कर दिया था, क्योंकि मैं बाकी लोगों के साथ में था जिन्होंने इंटरव्यू दिया था, तो शायद कुछ कंफ्यूजन हुई और लगा उनको कि मेरा भी सिलेक्शन हुआ है, तो मुझे गलती से काफ़ी सारे ग्रुप्स में ऐड कर दिया था। तो मुझे लगा अरे सिलेक्शन के बाद ऐसे मतलब अजीब लगा था मुझे कि इतनी सारी आइडेंटिटीज़ के बेस पे ऑफिसर्स बाद में डिवाइड हो जाते हैं क्या।
लेकिन बाद में धीरे धीरे और ऑफिसर से बात की तो उन्होंने बताया कि ये बहुत ज़्यादा कॉमन है। बट केरला की सरकार ने इसे बहुत ज़्यादा नापसंद किया और उस आईएएस ऑफिसर को सस्पेंड कर दिया। तो अब ना एक बार हम ये जान लेते हैं, all India service conduct rules 1968 जो हैं, ये देखो आईएएस, आईपीएस और इंडियन फॉरेस्ट ऑफिसर्स के कंडक्ट को ना गवर्न करते हैं ये रूल्स। बहुत ज़्यादा पुराने हैं ये रूल्स। ये रूल्स कहते हैं कि जो ये ऑफिसर्स हैं ना, इनको high standard of ethics, integrity, honesty, political neutrality, accountability, transparency, इन सब चीज़ों को, इन वैल्यूज़ को मेंटेन करना है जो हम एथिक्स में पढ़ते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ की सुपरमेसी को अपहोल्ड करना है। और ये जो ऑफिसर्स हैं ना, ये पब्लिक में, मीडिया में जाके कुछ बोल सकते हैं, लेकिन अच्छी इंटेंशंस के साथ बोलें और अपनी ड्यूटीज़ को डिस्चार्ज करते हुए उन्हें लगता है कि बोलना जरूरी है तब बोल दें, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मीडिया में जाके वो सरकार की पॉलिसीज को क्रिटिसाइज ना करें, ऑफिसर्स कोर्ट में नहीं जाएं या फिर मीडिया में नहीं जाएं अपने ऑफिशियल एक्ट को जस्टिफाई करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, किसी आईपीएस ऑफिसर ने लाठीचार्ज कर दिया, सरकार क्वेश्चन कर रही है उस आईपीएस ऑफिसर को कि आपने ऐसा क्यों किया, तो वो आईपीएस ऑफिसर कोर्ट में नहीं जाएगा ये जस्टिफाई करने के लिए कि मैंने लाठीचार्ज क्यों किया, या फिर मीडिया में जाके नहीं बोलेगा कि सरकार मेरे से क्वेश्चन पूछ रही है, मैंने तो इसलिए किया था। कभी भी आप देखोगे ऐसा नहीं होता है कि ऑफिसर्स अपने एक्शंस को पब्लिक में जस्टिफाई नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि देखो ये all India service conduct rules 1968 के अगेंस्ट है। नेक्स्ट, वो ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जो उनकी पद की गरिमा के अनुरूप ना हो। मतलब ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जो सर्विस के मेंबर को शोभा ना देता हो। अब देखो ये बहुत बड़ी टर्म है कि वो ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जो पद की गरिमा के अनुरूप ना हो। इसमें तो बहुत सारी चीजें आ जाएंगी, ये बहुत वाइड लाइन है। इसके बाद राइटर बोलते हैं इश्यूज क्या हैं। सबसे पहले देखो आज का युग जो है ना वो सोशल मीडिया का युग है, लेकिन इन गाइडलाइंस में ना 1968 की गाइडलाइंस में सोशल मीडिया के बारे में कुछ भी नहीं बोला गया है। बेशक समय समय पे इन गाइडलाइंस को थोड़ा चेंज किया गया है, लेकिन बावजूद इसके एक चीज अभी भी काफी ज्यादा वेग है जो मैंने आपको बताई, unbecoming of a member of service. Unbecoming of a member of service का क्या मतलब है? बहुत ज्यादा वाइड टर्म है ये। और अगर किसी आईएएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर या फॉरेस्ट ऑफिसर के अगेंस्ट एक्शन लेना हो ना, तो इस लाइन का यूज करके कुछ ना कुछ तो निकाल ही सकते हैं।
और देखो एक चीज़ आप ध्यान दीजिए ना, आमतौर पे किसी ऑफिसर के अगेंस्ट एक्शन कौन लेता है? सीनियर ऑफिसर्स लेते हैं। सीनियर ऑफिसर एक्शन लेते हैं और ये इतना वाइड ग्राउंड है उनके खिलाफ एक्शन लेने का, तो बहुत बार जो ईमानदार या फिर निर्दोष ऑफिसर्स हैं ना, उनके खिलाफ भी एक्शन ले लिया जाता है बिना किसी गलती के। फिर राइटर बोलते हैं क्या रिव्यू हो सकता है। सबसे पहले तो देखो सोशल मीडिया के इस्तेमाल से संबंधित गाइडलाइंस होनी चाहिए, कब इस्तेमाल किया जा सकता है, कब इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्या बोला जा सकता है सोशल मीडिया पे, क्या नहीं बोला जाना चाहिए। हर तरह के ऑफिसर हैं। देखो एक तरफ दीपक रावत जो फेमस आईएएस ऑफिसर हैं, जो सोशल मीडिया पे जिनके बहुत व्यूज आते हैं, बहुत सारे ऑफिसर्स ऐसे हैं जो चुपचाप काम करते हैं, पीआर नहीं करवाते, ज़्यादा सुर्खियों में नहीं आते। आमतौर पे ना देश में ना बहुत से लोगों को यूं लगता है कि जो ऑफिसर सुर्खियों में आते हैं ना वो काम करते हैं, और बाकी ऑफिसर जो चुप रहते हैं, चुपचाप काम करते हैं, उनके बारे में किसी को पता नहीं लगता, तो वो काम नहीं करते, ऐसा लगता है बहुत से लोगों को। लेकिन अब धीरे धीरे जनता भी जागरूक होने लगी है। तो सोशल मीडिया संबंधित जो रूल्स हैं वो आने चाहिए ताकि ऑफिसर्स यूट्यूबर या टिकटॉकर बन के ना रह जाएं। दूसरा देखो राइटर ये सजेस्ट करते हैं, ये जो लाइन है ना unbecoming of a member of service, मतलब ऐसा कोई काम ऑफिसर नहीं करेंगे जो जिससे उनकी पद की जो गरिमा है वो भंग होती हो। तो ये बता दो ना कौन सा ऐसा काम है जिससे उनकी पद की जो गरिमा है भंग हो, जो उन एज ए ऑफिसर उनको शोभा ना देता हो, ऐसे कौन से काम हैं, आप डिटेल्ड लिस्ट बता दो, ऐसे वेग मत छोड़ो। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट में राइटर ये बोलते हैं, देखो ऑफिसर्स को ये समझना चाहिए, खास करके जो यंग ऑफिसर्स हैं ना, एनोनिमिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट गुण है सिविल सर्वेंट्स का। अज्ञात रहो, काम करो, पर्दे के पीछे से काम करो, ये बहुत इंपॉर्टेंट गुण है। सोशल मीडिया का इस्तेमाल फुटेज खाने के लिए नहीं, मतलब पब्लिसिटी के लिए नहीं, बल्कि कामों की पब्लिसिटी के लिए, अवेयरनेस फैलाने के लिए, समाज में चेंज लाने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल होना चाहिए। अभी देखो बहुत कम ऑफिसर्स ऐसे हैं जो समाज में चेंज लाने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल अच्छे से करते हैं। तो स्पेसिफिक गाइडलाइंस इस दिशा में all India service conduct rules 1968 में जारी की जा सकती हैं। मैं आपकी राय जानना चाहता हूं, वैसे जो दीपक रावत हैं, फेमस आईएएस ऑफिसर हैं, वो इस प्रकार से मीडिया में जाके कुछ कुछ एक्शन लेते हैं, क्या ये सही है या गलत है? आप अपनी राय बताइए, क्या वो सही है या गलत है?
इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, इलोन मस्क का जो Starlink प्रोजेक्ट है ना, उस प्रोजेक्ट की इंडिया में एंट्री से संबंधित है। आप देखो सिलेबस में जीएस पेपर थ्री में एक तो सिक्योरिटी और दूसरा इवन इंफ्रास्ट्रक्चर टॉपिक से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। शुरुआत में देखो आर्टिकल में एक बैकग्राउंड से बताया जाता है कि ट्रंप इलेक्शन जीत गए हैं अमेरिका में और इस बार इलोन मस्क ने ओपनली ट्रंप को सपोर्ट किया और ट्रंप ने ना इलोन मस्क और विवेक रामास्वामी की अध्यक्षता में एक डिपार्टमेंट बनाने का निर्णय लिया है जिसका नाम है डोग। डोग मतलब department of government efficiency. Trump का हमेशा से यह कहना था कि अमेरिका में जो ब्यूरोक्रेसी है वो काफ़ी भारी भरकम है, इसे कम करने की ज़रूरत है क्योंकि इनएफिशिएंसी काफ़ी ज़्यादा है ब्यूरोक्रेसी में। चलो ये तो अलग चीज़ें हैं, हमारे इस आर्टिकल में फोकस है 2015 में ना इलोन मस्क ने एक प्रोजेक्ट अनाउंस किया था Starlink. Starlink प्रोजेक्ट में इलोन मस्क ने यह बोला था कि मैं ना स्पेस में लो अर्थ ऑर्बिट में हमारी company space SpaceX satellites launch करेगी अर्थ के लो ऑर्बिट में, और ये जो सैटेलाइट्स है ना, इन सैटेलाइट्स का नेटवर्क अर्थ पे ना इंटरनेट की सर्विसेज प्रोवाइड करेगा। तो ये इनिशिएटिव उस समय अनाउंस किया गया था 2015 में। जो traditional internet traditional internet service provider है ना, वो देखो केबल पे डिपेंड करते हैं, but Starlink satellite based system use करता है। वर्किंग प्रिंसिपल क्या है Starlink का? वर्किंग प्रिंसिपल देखो ये है, जो ग्राउंड स्टेशंस है ना, ग्राउंड स्टेशंस सिग्नल्स स्पेस में भेजते हैं और लो अर्थ ऑर्बिट में सैटेलाइट्स मौजूद हैं। जो सैटेलाइट्स है ना, सैटेलाइट से सिग्नल रिफ्लेक्ट होकर यूजर तक पहुंचते हैं। अगर अभी देखो स्टेटस की बात करें, इस Starlink प्रोजेक्ट के अंतर्गत ना पिछले पांच सालों में सात हजार से ज्यादा जो सैटेलाइट्स है ना वो लॉन्च किए जा चुके हैं और लो अर्थ ऑर्बिट में जितने टोटल एक्टिव सैटेलाइट्स है ना उसमें से दो तिहाई यानी ऑलमोस्ट 66% तो Starlink प्रोजेक्ट के हैं। आने वाले तीन सालों में दस हजार सैटेलाइट्स और लॉन्च किए जाएंगे। 2030 आते आते टोटल देखो बयालीस हजार सैटेलाइट्स लॉन्च किए जा चुके होंगे Starlink प्रोजेक्ट के अंतर्गत। आप इस प्रोजेक्ट का, Starlink प्रोजेक्ट का स्केल देख रहे हो, कितने बड़े स्केल पे सैटेलाइट्स लॉन्च किए जा रहे हैं। 2019 में एक साथ 60 सैटेलाइट्स लॉन्च किए गए थे। तो उस समय सिर्फ देखो यूं बोल दिया गया कि हाँ इतने सारे सैटेलाइट्स एक समय में लॉन्च किए जा रहे हैं, लेकिन प्रोजेक्ट की बात नहीं की किसी ने कि प्रोजेक्ट कितने बड़े स्केल पे आगे चल रहा है। हर दो हफ्ते में इस Starlink प्रोजेक्ट के लिए एक सैटेलाइट लॉन्च होता है और स्पेसएक्स अपने स्पेशल रॉकेट्स यूज करता है इन सैटेलाइट्स को लॉन्च करने के लिए। हर एक लॉन्च की जो कॉस्ट है ऑलमोस्ट 50 मिलियन डॉलर्स है।
तो मतलब ये जो प्रोजेक्ट है ना Starlink प्रोजेक्ट, कि स्पेस में लो अर्थ ऑर्बिट में सैटेलाइट्स का एक नेटवर्क हो और उनकी सहायता से अर्थ पर इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड की जाए। अब देखो इसका इंपैक्ट दिखना स्टार्ट हो गया है। यूक्रेन वार हुआ फरवरी 2022 में ना, रशिया ने यूक्रेन के जो इंटरनेट नेटवर्क पे अटैक कर दिया, लेकिन देखो Starlink ने ना अपने 12,000 टर्मिनल्स को ना डोनेट कर दिया ताकि यूक्रेन के जो लोग हैं वो इंटरनेट चला सकें। इवन यूक्रेन में जो मिलिट्री कम्युनिकेशंस हैं वो भी रिस्टोर हुई, उसमें भी Starlink प्रोजेक्ट ने हेल्प की। रशिया इंटरनेट सर्विसेज को जैम करना चाहता था, ब्लॉक करना चाहता था यूक्रेन में, बट रशिया की सारी टेक्निक्स फेल हो गई और Starlink प्रोजेक्ट की जीत हुई यूक्रेन में। इवन देखो गजा कन्फ्लिक्ट में 2023 अक्टूबर में ना इंटरनेट ब्लैकआउट हो गया। Starlink प्रोजेक्ट ने उस समय इमरजेंसी कनेक्टिविटी दी, एड ऑर्गेनाइजेशंस जो है ना यूएन जैसी ऑर्गेनाइजेशंस, उनको हेल्प मिली, मेडिकल असिस्टेंस आपस में कोऑर्डिनेट हुआ, रियल टाइम इंफॉर्मेशन का फ्लो पॉसिबल हुआ। तो यहां पे भी इंटरनेट ब्लैकआउट जो था ना वो फेल हो गया और Starlink प्रोजेक्ट ने कनेक्टिविटी सर्विस प्रोवाइड कर दी। अब बात करते हैं इंडिया की। इंडिया में देखो Starlink ने ना 2021 से पहले ही इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करने के लिए इंडिया में ऑर्डर लेने स्टार्ट कर दिए थे। मैंने तो वेबसाइट भी ओपन करके देखी थी उस समय और ऑर्डर लिए जा रहे थे, लेकिन सरकार को पता लगा ये हमारी परमिशन के बिना ये क्या चल रहा है, तो सरकार ने इस पर रोक लगा दी थी। लेकिन तब तक देखो 7000 ऑर्डर Starlink प्रोजेक्ट को इंडिया में मिल चुके थे इंटरनेट सर्विस के लिए। और एक इंटरेस्टिंग चीज, उस समय जब ये सर्विस बुक हो रही थी ना तो कॉस्ट थी चौहत्तर सौ रुपये, चौहत्तर सौ रुपये शायद पर ईयर हो गई या जो भी थी पर मंथ थी। और शुरुआत में इंस्टॉल करने के चार्जेस थे पैंतालीस हजार, लेकिन मतलब लोकल सर्विसेज से ऑलमोस्ट ती, तीस गुना ज्यादा एक्सपेंसिव थी Starlink की सर्विस। लेकिन देखो ये उस समय की बात थी 2021 में, अब तीन साल बाद सिचुएशन थोड़ी चेंज हो गई है। अभी देखो सरकार ने ना रेगुलेटरी फ्रेमवर्क को रिवाइज किया है और स्पेक्ट्रम एलोकेशन पॉलिसी को चेंज किया है। टेलीकॉम मिनिस्ट्री ने ये बोला अगर देखो Starlink प्रोजेक्ट इंडिया में आता है और सारी रेगुलेटरी कंडीशंस को फॉलो करता है तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो मतलब एक प्रकार से ग्रीन सिग्नल सरकार ने Starlink प्रोजेक्ट को दिया है कि वो इंडिया में आके अपनी सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। मतलब उनकी स्टेटमेंट ये शो करती है कि अगर Starlink सभी तरह के रेगुलेटरी मेजर्स फॉलो करता है और इंडिया में आके काम करना चाहता है तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। अभी सरकार ने हाल ही में स्पेक्ट्रम पॉलिसी में जो बदलाव किया है वो क्या है, सरकार ने देखो ये बोला है जो स्पेस सैटेलाइट ऑपरेटर है ना, अगर वो इंडिया में इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हैं तो उन्हें ऑक्शनिंग की जरूरत नहीं है, उनको स्पेक्ट्रम एलोकेट किया जाएगा एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस पे।
और ये Starlink को फेवर करने वाली चीज़ है। फेवर करने वाली कैसी चीज़ है? जैसे देखो जो टेलीकॉम ऑपरेटर है ना, रिलायंस, एयरटेल, ये देखो बोली में पार्टिसिपेट करते हैं, ऑक्शनिंग होती है स्पेक्ट्रम्स की, और ऑक्शनिंग में आपको पता है रेट बहुत ऊपर चले जाते हैं। इन्होंने बहुत पैसा इन्वेस्ट किया है टेलीकॉम ऑपरेटर्स ने, लेकिन स्पेस ऑपरेटर्स को ऑक्शनिंग में पार्टिसिपेट करने की जरूरत नहीं है। वो स्पेस से अगर सैटेलाइट सर्विस, स्पेस से अगर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हैं, उनको स्पेक्ट्रम एलोकेट किया जाएगा एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस पे। तो एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस पे उनको स्पेक्ट्रम मिलेगा तो बल्कि कम कॉस्ट पे मिल जाएगा, बोली में पार्टिसिपेट करने की उनको जरूरत नहीं है। कम कॉस्ट पे मिलेगा तो मतलब Starlink के लिए हमारे देश में जो एंट्री बैरियर है वो बहुत कम है, उनको तो सस्ता स्पेक्ट्रम मिल जाएगा। तो ये जो पॉलिसी में बदलाव हुआ है ना, ये इलोन मस्क की Starlink को फेवर करने वाली चीज है। ऐसा रिलायंस और जियो वालों ने, रिलायंस और एयरटेल वालों ने बोला सरकार को ऐसा मत कीजिए। ये देखो यहाँ पे दिया भी हुआ है, न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव मेथड में डायरेक्ट एलोकेशन होगा, no auction, flexible coverage and technology neutral approach. पहले क्या था टेलीकॉम ऑपरेटर्स के लिए, क्या है टेलीकॉम ऑपरेटर्स के लिए तो बोली लगती है जिसमें पैसा उनका ज्यादा लगता है। इसके बाद देखो खतरा ना डेटा कॉलोनाइजेशन का भी है, और डेटा कॉलोनाइजेशन मतलब अब देखो Starlink जैसे प्रोजेक्ट हैं, आपको पता है ये जो प्रोजेक्ट है ना बड़े स्केल पे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करेंगे। जो लोग इंटरनेट चलाएंगे इस नेटवर्क का यूज करके, Starlink नेटवर्क का यूज करके, उनका सारा डेटा तो Starlink के पास जाएगा ना। Starlink के पास में जाएगा सारा डेटा, लोग क्या सर्च कर रहे हैं, किस चीज़ पे क्लिक कर रहे हैं, लोगों की एज क्या है, सारा का सारा डेटा जो है वो जाएगा किसके पास में, Starlink नेटवर्क के पास में, और वो डेटा सब ले जाएंगे यूएस में। तो हमारे देश के लोगों के डेटा पर हमारा कोई हक नहीं है, ये नेटवर्क वाले लेके चले जाएंगे यूएस में, वहां पे इस डेटा की प्रोसेसिंग करेंगे। डेटा की सहायता से एक बार फिर से इंडिया को कॉलोनी बनाने की कोशिश होगी, लेकिन इनडायरेक्टली। जैसे ब्रिटेन ने इंडिया को कॉलोनी बनाया था वो डायरेक्टली बनाया था, बट आज के समय में वो युग नहीं है। आज के समय में इनडायरेक्ट डेवलप कंट्रीज जो हैं दूसरे देशों को अपनी कॉलोनी बनाते हैं। तो ये है डेटा कॉलोनाइजेशन। इससे देखो देश की जो नेशनल सिक्योरिटी है, प्राइवेसी है, सब कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी। हमारे देश के ऑफिसर्स आपस में बात कर रहे हैं, कुछ भी नेशनल सिक्योरिटी से संबंधित डिसीजन है, सब कॉम्प्रोमाइज हो सकता है अगर देखो Starlink की इंडिया में एंट्री हुई तो। और कल को देखो जैसे एप्पल था, एप्पल जो प्रोडक्ट्स है ना आज के समय में लग्जरी आइटम बन गया, दिखावे का सौदा बन गया है। ऐसी ऐसी न्यूज़ आप देखते हो कि बच्चे ने तीन दिन खाना नहीं खाया, अपने घर वालों से जिद की कि मुझे मोबाइल, एप्पल का मोबाइल फ़ोन दिलवाओ, आईफोन दिलवाओ, तभी मैं खाना खाऊंगा। तो Starlink जो प्रोजेक्ट है, हालांकि इसकी इंटरनेट सर्विस बहुत ज़्यादा महंगी है, क्या गारंटी है कि ये लग्जरी के नाम पे नहीं इसे बेचा जाएगा और एप्पल की तरह इसका इस्तेमाल किया जाएगा बेवकूफ़ बनाने के लिए जनता को। फ़ायदे भी होंगे, फ़ायदे भी अभी मैं बताऊंगा।
कुछ हिस्टोरिकल एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं, जैसे फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इनका डेटा काफ़ी बार कॉम्प्रोमाइज़ हो चुका है, तो Starlink का जो डेटा है वो भी कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। क्या इसकी इजाज़त सरकार को देनी चाहिए, नहीं देनी चाहिए? और मान लीजिए ऐसा भी हो सकता है, अभी तो पता नहीं है, Starlink महंगे के बजाय हो सकता है सस्ती सर्विस प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दे और जियो, एयरटेल ये सब नुकसान में जाने लगे और बाद में मोनोपोली स्टैब्लिश हो जाए Starlink की। विदेशी कंपनी की इंडिया में इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करने के लिए मोनोपोली इस्टेब्लिश होना कितना गलत है। कल को देखो युद्ध की सिचुएशन में ये इंटरनेट ठप कर सकते हैं इंडिया का। ये सारे अब पॉजिटिव इंपैक्ट्स हैं Starlink प्रोजेक्ट के। अगर ये इंडिया में आता है तो रूरल कनेक्टिविटी और ज़्यादा बढ़ेगी। पोटेंशियल है इस प्रोजेक्ट में देश के ढाई लाख विलेजेस को कनेक्ट करने का, वहाँ पे डिजिटल सर्विसेज को इंप्रूव करने का। इकोनॉमिक बेनिफिट्स काफ़ी होंगे, जॉब क्रिएशन होंगी, नई बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ पैदा होंगी दूर दराज के इलाकों में भी। इवन स्पेस टेक में प्रोग्रेस होगी, आर एन डी इंक्रीज होगी, स्किल डेवलपमेंट होगा, ये सारे फायदे होंगे Starlink से। लेकिन देखो बेस्ट यही है कि हम विदेशी कंपनी के नेटवर्क पे ना डिपेंड करें। अगर इस टेक्नोलॉजी में हमें बेनिफिट लगता भी है ना कि Starlink जो करता है स्पेस में सैटेलाइट्स को डिप्लॉय करता है, ये चीज़ हम खुद से करें और कुछ कुछ कर भी रहे हैं, जैसे इसरो का इनिशिएटिव है, इसरो का ह्यूज सैटेलाइट प्रोग्राम है जिसमें 48 जो ट्रांसपोंडर्स हैं वो डिप्लॉयड किए गए हैं। का बैंड की टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, इसका भी फोकस यही है रूरल कनेक्टिविटी पे फोकस करना। बट ये अभी बहुत लो स्केल पे है, बहुत ही ज़्यादा लो स्केल पे। कुछ प्राइवेट सेक्टर के भी छोटे मोटे अभी इनिशिएटिव्स हैं। वन वेब और भारती के बीच में, एयरटेल भारती के बीच में पार्टनरशिप हुई है। टाटा का सैटेलाइट इंटरनेट प्लान है, एल एन टी की स्पेस टेक्नोलॉजी डिवीजन इस्टेब्लिश हुई है। कुछ स्टार्टअप्स जो हैं वो इस, इस प्रकार के सॉल्यूशन पे काम कर रहे हैं। लेकिन देखो अभी ये सब ना इनिशियल स्टेज पे है और सरकार को ना मदद करनी चाहिए इनको एक नेक्स्ट लेवल पे ले जाने की, समझे? सरकार को सपोर्ट करना चाहिए स्टार्टअप्स के इनिशिएटिव्स को और ये जो इसरो के इनिशिएटिव्स को, प्राइवेट सेक्टर के इनिशिएटिव्स को सरकार को सपोर्ट करना चाहिए, ताकि कंसेप्ट अच्छा है स्पेस से सैटेलाइट्स के माध्यम से इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करना, बट विदेशी कंपनी की सहायता लेना गलत है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद देखो मणिपुर का एक आर्टिकल है कि मणिपुर में आर्टिकल 356 के तहत प्रेसिडेंट रूल लगाना चाहिए। आप सिलेबस में ना जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आर्टिकल में बातें तो वहीं घुमा फिरा के बोली गई हैं, तो एग्जाम के लिए जो जरूरी है वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ। पुराने पॉइंट्स को फिर से रिपीट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका टाइम बहुत ज़्यादा कीमती है।
तो ये कुछ पॉइंट्स हैं। मई 2023 में वायलेंस स्टार्ट हुआ था मेतेई और कुकीज़ के बीच में। मणिपुर में 250 लोगों की जान जा चुकी है, एक लाख लोग डिस्प्लेस हुए हैं, कई सारे टेम्पल्स, चर्च और होम्स को नुकसान पहुंचाया गया है। अभी 9 नवंबर 2024 को ही तीन बच्चों की एक मदर को रेप किया गया, उनका उनको मार दिया गया, सत्रह हाउस जला दिए गए। और वायलेंस देखो लगातार होता जा रहा है सुप्रीम कोर्ट की इंटरवेंशन के बावजूद। तो राइटर ये प्रपोज करते हैं आर्टिकल 356 के तहत ना एक स्ट्रॉन्ग केस बनता है मणिपुर में राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए। आर्टिकल 356 ये बोलता है कि प्रेसिडेंट रूल लग सकता है उन राज्यों में जहां पे कॉन्स्टिट्यूशनल जो मशीनरी है वो फेल हो गई है। ये जो राष्ट्रपति शासन है ना, या तो देखो गवर्नर की रिपोर्ट के बाद लगाया जा सकता है और इवन गवर्नर की रिपोर्ट के बिना भी लगाया जा सकता है अगर राष्ट्रपति सेटिस्फाई हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन वहां पे हो चुका है। तो अभी तो देखो गवर्नर की रिपोर्ट भी जरूरी नहीं है। फिर राइटर ये बताते हैं कॉन्स्टिट्यूट असेंबली में ना डिबेट्स काफ़ी हुई थी आर्टिकल 356 के बारे में। बी आर अंबेडकर ने उस समय इस आर्टिकल को जस्टिफाई किया था और बोला था, देखो कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन के समय ना जब संविधान को इंप्लीमेंट ना किया जा सके तो उस समय आर्टिकल 356 काफ़ी काम का है और प्रेसिडेंट के पास में लिबर्टी होनी चाहिए इवन गवर्नर की रिपोर्ट के बिना राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए। ये चीज़ बी आर अंबेडकर ने कॉन्स्टिट्यूट असेंबली की डिबेट में बोली थी। उनके पक्ष में और बहुत सारे लोगों ने बोला, जैसे अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर, इन्होंने बोला देखो ये यूनियन की ड्यूटी है संविधान को मेंटेन करना, अगर संविधान का इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रहा है तो इसलिए ये आर्टिकल जरूरी है। के संथानम ने भी यही बोला, लॉ एंड ऑर्डर के ब्रेकडाउन को हैंडल करने के लिए राष्ट्रपति शासन का प्रोविजन जरूरी है। ठाकुर दास भार्गव ने यह बोला था उस समय, जब देखो कानून की मशीनरी फेल हो जाती है और लोग अपनी बेसिक लिबर्टीज भी खो देते हैं तो फिर काम आएगा ये आर्टिकल 356। राइटर बोलते हैं देखो ये बात सच है कि इतिहास में ना आर्टिकल 356 का काफी मिसयूज हुआ है, बट देखो इससे बढ़िया मौका नहीं मिल सकता, मतलब इससे स्ट्रॉन्ग केस नहीं हो सकता राष्ट्रपति शासन लगाने का जितना अभी फिलहाल मणिपुर में है। तो मतलब यूं हो गया जब जरूरत नहीं थी तो पॉलिटिक्स के चलते बहुत बार आर्टिकल 356 लगाया गया, लेकिन वास्तव में जिस पर्पज के लिए आर्टिकल 356 लाया गया था उस पर्पज के लिए मणिपुर में आज जरूरत है तो आर्टिकल 356 के तहत जो राष्ट्रपति शासन है वो नहीं लगाया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट भी काफ़ी इफेक्टिव साबित नहीं हुआ है मणिपुर में सिचुएशन को ठीक करने में। जब शुरुआत में वायलेंस हुआ था ना 8 मई 2023 को, तो उसमें सोलिसिटर जनरल ने ना एश्योरेंस दिया था कोर्ट को कि सिचुएशन अब नॉर्मलाइज हो रही है, दो दिन से वायलेंस नहीं हुआ है।
बाद में जुलाई 2023 में एक काफ़ी दुखद घटना सामने आई थी, दो महिलाओं को बिना कपड़ों के परेड करवाया गया था। तो उस समय कोर्ट में फिर से सुनवाई हुई थी सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने बहुत गहरे कंसर्न्स जाहिर किए थे इस इंसिडेंट पे और बोला था कि फ्यूचर में इस प्रकार का इंसिडेंट नहीं होना चाहिए किसी भी कीमत पे। सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी एक्शन लिया था, सीबीआई जांच वो सब हुआ था। लेकिन उसके बाद देखो अभी तक ना टोटल सुप्रीम कोर्ट की 23 हियरिंग हो चुकी है मणिपुर के इशू पे, लेकिन वो इनइफेक्टिव साबित हुई है। सुप्रीम कोर्ट भी इवन सेंट्रल गवर्नमेंट को आदेश नहीं दे सका है प्रॉपर ढंग से कि मणिपुर में सिचुएशन ठीक की जाए। तो इसलिए राइटर बोलते हैं आर्टिकल 356 इंपोज कर देना चाहिए, क्योंकि मणिपुर में जो सिचुएशन है ना, नागालैंड या मिजोरम में इंसर्जेंसी जैसी नहीं है, या फिर जम्मू एंड कश्मीर में टेररिज्म जैसी नहीं है। वहां पे एक सिविलियन दूसरे सिविलियन के खून का प्यासा है, ऐसा बहुत कम होता है। तो इसलिए वैसे भी आर्टिकल 355 में बोला गया है यूनियन स्टेट्स को असिस्टेंस देगा आवश्यकता पड़ने पर, और कर, करंट जो स्टेप्स हैं वो सक्सेसफुल साबित नहीं हुए हैं, इसलिए आर्टिकल 356 लगा देना चाहिए। आप बताइए कमेंट बॉक्स में आपकी क्या राय है कि आर्टिकल 356 क्या इससे मणिपुर की सिचुएशन ठीक होगी? अगर इससे नहीं होगी तो आपको क्या लगता है, इंटरव्यू में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि मणिपुर में सिचुएशन को कैसे ठीक किया जा सकता है, तो आप क्या बोलोगे? आप कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, इंडिया अफ्रीका और ग्लोबल साउथ से संबंधित है। आप सिलेबस में जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। प्रधानमंत्री मोदी देखो नाइजीरिया की विजिट पे गए 16 और 17 नवंबर को। इसके बाद अब वो ब्राजील की विजिट पे हैं, वहां पे जी ट्वेंटी का समिट वो अटेंड करेंगे। इसके बाद वो इवन गियाना की यात्रा पर भी जाएंगे। तो ये सारी जो प्रधानमंत्री मोदी की यात्राएं हैं ना, ये ना सिर्फ देखो बायलेटरल रिलेशंस के लिए इंपॉर्टेंट है, बल्कि ग्लोबल साउथ का लीडर बनने की दिशा में भी इंडिया की ये जो यात्राएं हैं वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। बात करें अभी नाइजीरिया में प्रधानमंत्री मोदी की यात्रा, इससे पहले देखो भारत के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह 2007 में नाइजीरिया की यात्रा पर गए थे। उस समय दोनों देशों ने अपनी आपस की पार्टनरशिप को स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप डिक्लेयर किया। लेकिन आपको याद होगा एक आर्टिकल हमने डिस्कस किया था, बल्कि पिछले 10 सालों में जो ट्रेड है इंडिया और नाइजीरिया के बीच में कम हुआ है। तो इस यात्रा के दौरान ना प्रधानमंत्री मोदी और नाइजीरिया के प्रेसिडेंट बोला अहमद टिनुबू दोनों ने ना ये बोला कि डिफेंस कोऑपरेशन का बहुत स्कोप है दोनों देशों के बीच में। मोदी ने, प्रधानमंत्री मोदी ने आइडेंटिफाई किया terrorism, separatism, piracy, drug trafficking, ये कॉमन चैलेंजेस है, कॉमन चैलेंजेस हैं जो दोनों देश फेस कर रहे हैं और दोनों देश मिलकर काम कर सकते हैं इन चैलेंजेस से निपटने के लिए। नाइजीरिया का जो हाईएस्ट ऑनर है the grand commander of order of Niger, ये प्रधानमंत्री मोदी को दिया गया। जैसे हमारे देश में भारत भारत रत्न वगैरह नहीं है, तो उसी प्रकार से ये है the grand commander of the order of Niger, प्रधानमंत्री मोदी को ये दिया गया नाइजीरिया के राष्ट्रपति के द्वारा। तो सेकंड फॉरेन डिग्नेटरी हैं प्रधानमंत्री मोदी जिनको नाइजीरिया ने ये अवार्ड दिया। प्रधानमंत्री मोदी ने ये अवार्ड इंडिया के लोगों को, इंडिया और नाइजीरिया के बीच में दोस्ती को समर्पित किया। जब देखो नाइजीरिया आज़ाद हुआ था ना ब्रिटेन से 1960 में, तो उस समय देखो भारत से ना बहुत सारे डॉक्टर, बहुत सारे एजुकेटर्स गए थे वहां पे पढ़ाने के लिए, और इस चीज़ ने ना नाइजीरिया की नींव रखने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। आज वहां पे इंडिया का डायस्पोरा जो है साठ हजार नंबर है, मतलब साठ हजार लोग इंडियन डायस्पोरा के वहां पे रहते हैं वेस्ट अफ्रीका में, जो एक ब्रिज का काम करते हैं इंडिया और नाइजीरिया के बीच में। 200 से ज़्यादा इंडियन कंपनीज नाइजीरिया में हैं। इंडिया ने 27 बिलियन डॉलर्स इंडिया ने या फिर इंडिया की कंपनीज ने वहां पे इन्वेस्ट किया है अलग अलग सेक्टर्स में, जैसे pharma, health care, agriculture, energy. दोनों देश लो कॉस्ट टेक्नोलॉजीज और एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं, क्योंकि दोनों देशों के जो चैलेंजेस हैं ना बहुत हद तक कॉमन है। गरीबी है दोनों देशों में, पोल्यूशन है दोनों देशों में, पॉपुलेशन डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा है। नाइजीरिया तो देखो टॉप अफ्रीकन इकोनॉमीज में से एक है, अभी ब्रिक्स का पार्टनर कंट्री भी है। तो ये नाइजीरिया यात्रा की कुछ इंपॉर्टेंट बातें, मतलब इंडिया नाइजीरिया रिलेशनशिप से संबंधित ये लोकेशन है नाइजीरिया की। लेकिन देखो प्रधानमंत्री मोदी और नाइजीरिया के राष्ट्रपति आगे भी आपस में बातचीत करेंगे। इवन जी ट्वेंटी समिट जो हो रहा है ना ब्राजील में, वहां पे भी दोनों देशों के जो प्रीमियर्स है ना वो हिस्सा लेंगे। तो ये बातचीत जो है वो जारी रहेगी आगे भी। इसके बाद आर्टिकल में फिर बात बोली जाती है साउथ साउथ कोऑपरेशन की। इंडिया ने देखो काफी बार ना कमिटमेंट जाहिर की है ग्लोबल साउथ की आवाज उठाने के लिए, साउथ साउथ कोऑपरेशन को मजबूत करने के लिए। साउथ साउथ कोऑपरेशन मतलब जो ये गरीब देश है ना ग्लोब के साउथ में है, गरीब देश या फिर डेवलपिंग कंट्रीज, ये सब आते हैं ग्लोबल साउथ में, और नॉर्थ में ज्यादातर आपको मिलेंगे डेवलप कंट्रीज। तो इंडिया ने ना पिछले साल वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ के नाम से ना एक इनिशिएटिव लॉन्च किया था, ताकि इंडिया ग्लोबल साउथ की ना, ग्लोबल साउथ में जो देश आते हैं उनकी लीडरशिप को क्लेम कर सकें। लेकिन राइटर बोलते हैं वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ जो इनिशिएटिव है ना उतना सक्सेसफुल नहीं रहा। मतलब ग्लोबल साउथ के देशों ने ऐसा नहीं ना कि बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ के इंडिया के इस इनिशिएटिव में पार्टिसिपेट किया हो वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ। तो एक चीज़ ये कर सकती, की जा सकती है कि हर बार इंडिया ना होस्ट करे ये वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ का समिट या फिर कॉन्फ्रेंस। इंडिया ऐसा कर सकता है, जी ट्वेंटी को, जी ट्वेंटी का समिट जो देश होस्ट करेगा ना, वही देश वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ के कॉन्फ्रेंस को भी होस्ट करेगा। हर बार नया होस्ट होगा तो voice of global south initiative भी थोड़ा एक्टिव रहेगा, थोड़ा ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगा, बजाय इसके कि हर बार इंडिया ही इस कॉन्फ्रेंस को होस्ट करे वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ जो इंडिया ने स्टार्ट की थी। फिर आर्टिकल में बोला जाता है इंडिया अफ्रीका फोरम समिट, इसकी देखो लास्ट मीटिंग 2015 में हुई थी, उसके बाद इस इंडिया अफ्रीका फोरम समिट की मीटिंग ही नहीं हुई, तो अब होनी चाहिए, बहुत टाइम हो चुका है। एक तरफ इंडिया ग्लोबल साउथ का लीडर बनना चाहता है, दूसरी तरफ इंडिया अफ्रीका फोरम समिट की मीटिंग ही नहीं हुई, मतलब तीसरा समिट हुआ था उसके बाद चौथा हुआ ही नहीं। फिर आर्टिकल में देखो ये बोला जाता है, ये बात सच है कि इंडिया ने अपनी काफी बार कमिटमेंट शो की है ग्लोबल साउथ के काम करने के लिए, लेकिन इंडिया के बारे में ना एक चीज फेमस है कि इंडिया ना कमिटमेंट बहुत करता है बट उसको ना एक्शन में तब्दील नहीं करता। इंडिया यूपीएससी एस्पायरेंट की तरह है, कई बार प्लानिंग ज़्यादा हो जाती है लेकिन जो शेड्यूल बनता है, जो स्ट्रेटेजी बनती है, उसका इंप्लीमेंटेशन नहीं होता। तो मतलब आर्टिकल में ये बोला जाता है कि ग्लोबल साउथ के लिए कुछ कॉन्क्रीट इंडिया करे भी, सिर्फ बातें करने से कुछ नहीं होगा, सिर्फ कमिटमेंट से कुछ नहीं होगा, ग्राउंड लेवल पे कुछ एक्शन भी ग्लोबल साउथ के लिए इंडिया को लेना होगा। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। तो इस प्रकार से देखो चार आर्टिकल्स हमने डिस्कस कर लिए। सबसे पहले हमने आर्टिकल डिस्कस किया था आईएएस ऑफिसर वाला, केरला के दो आईएएस ऑफिसर्स को सस्पेंड किया गया था। All India service conduct rules 2018 के बारे में हमने डिस्कस किया था और ये सब बातें डिस्कस की थी कि अनबिकमिंग ऑफ सिविल सर्वेंट ये क्लैरिफाई करो, सोशल मीडिया गाइडलाइंस लेकर आओ और स्पेसिफिक चीज़ें बताओ कि अनबिकमिंग ऑफ सिविल सर्वेंट में क्या-क्या आता है। यंग ऑफिसर्स को समझना चाहिए कि एनोनिमिटी एक इंपॉर्टेंट ट्रेट है सिविल सर्विसेज का। मणिपुर का आर्टिकल तो हमने अभी अभी डिस्कस किया, जिसमें हमने ये डिस्कस किया था कि प्रेसिडेंट रूल लगाना चाहिए क्योंकि एक सिचुएशन ऐसी है यहाँ पे इंसर्जेंसी वाली सिचुएशन नहीं है, एक सिविलियन दूसरे सिविलियन के खून का प्यासा है, तो आर्टिकल 356 लगाने के लिए बिल्कुल उपयुक्त ग्राउंड है। और कॉन्स्टिट्यूट असेंबली की डिबेट्स हमें बताती हैं कि इसीलिए तो ये जो आर्टिकल 356 है वो लाया गया था इसी सिचुएशन के लिए, इसलिए गवर्नर की रिपोर्ट का इंतजार किए बिना राष्ट्रपति को यहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए। फिर हमने ये ग्लोबल साउथ वाला आर्टिकल भी डिस्कस किया था, जिसमें हमने ये डिस्कस किया कि नाइजीरिया के साथ, नाइजीरिया की विजिट में अच्छी साबित हुई और कोऑपरेशन की बात कही गई। तो ये सब चीज़ें तो हमने दो बार डिस्कस कर ली। 200 इंडियन कंपनीज काम कर रही हैं, 27 बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट है। ग्लोबल साउथ में दो चीज़ें यहाँ पे इंपॉर्टेंट थी, एक तो voice of global summit, voice of global summit India ने स्टार्ट किया था बट ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स नहीं है, अंडरवेलमिंग रिस्पॉन्स है, इसलिए जी ट्वेंटी का जो होस्ट है वो वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ के समिट को होस्ट करे, ऐसा किया जा सकता है। और इंडिया ना जो चीज़ें कमिट करता है ना उसको इंप्लीमेंट भी करे।
लास्ट में ये क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। 250 वर्ड्स में आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए। 15 मार्क्स का ये क्वेश्चन है। ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कल मिलते हैं फिर से एक नई डिस्कशन के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़िए। Thank you, thank you very much for discussion.